आदर्णिय प्रधान मंत्री जी उत्तर प्रदेश के आदर्णिय मुख्य मंत्री जी आदर्णिय राज्यपाल महोदया देश के आज विद्यमान सभी पंथ संप्रदायों का प्रतिनी धित्व करने वाले हमारे संत रुशी आचार्य गण और समाज के सब स्तरों का प्रतिनी धित्व करने वाले निमंत्रित महानुभाओ आज का आनंद शब्दों में वरणनाती थे और उसके वरणन करने का प्रयास इसके पहले के वक्तवयों में अच्छा हो गया है ये भी बता दिया गया है और हम जानते भी है कि आज अयोध्या में रामलला के साथ भारत का स्वल लवट के आया है और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा इसका प्रतीक आज का कारिक्रम बन गया है ऐसे समय में आपके उत्सा का आपके आनंद का वरणन कोई नहीं कर सकता हम यहां पर अनुभव कर रहे हैं पूर्ण देश में यहीं वाता वरण है छोटे छोटे मंदिर के सामने दूर दर्शन पर इस कारिक्रम को सुनने वाले हमारे समाज के करोडो बंधू वहां पहुच ना पाए ऐसे घरगर के अमारे नागरिक सज्जन माता भगिनी सब भाव विवहोर है सब में आनन्द है सब में उत्सा है और ऐसे समय में जोश की बातों में थोड़ी सी होश की बात करने का काम मुझे ही दिया जाता है आज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महुत्सों में पधारने के पूर्व प्रधान मंत्री जी ने कठोर्वरत रखा जितना कठोर्वरत रखने को कहा था उससे कई गुना अधिक कठोर्वरता चरण उन्होंने किया मेरे पुराना उनसे परिचे है मैं जानता हूँ वो तपस्वी है ही परन्तु वो अकेले तब कर रहे हम क्या करेंगे अयोज्या में रामलला आये अयोज्या से बाहर क्यों गये थे रामायन में क्यों गये थे बाहर है कि तो अयोज्या में कलह हुआ अयोज्या उस पुरी का नाम है जिसमे कोई द्वण्द्व नहीं जिसमें कोई कलह नहीं जिसमें कोई दिविधा नहीं वो हुआ 14 वर्ष वर्वास में गए वो सब ठीक होने के बाद दुनिया के कलह को मिटा के वापिस आए आज रामलला वापस फिर से आए है 500 साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रयासों से ये सोने का दिन आज हम देख रहे सुवर्न दिवस देख रहे उनका स्मरण प्रान प्रतिष्ठा के संकल्प में हम लोगों ने कहा आपने सुना होगा स्मरण किया उनकी तपस्या को उनके त्याग को उनके परिश्रम को शतबार सहस्तरबार कोटिबार नमन है रामलला के यहां इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतिहास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए कर्मप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुख्धाइन्या हरन होगा ऐसे इस इतिहास का सामर्थ है प्रण्तु उसमें हमारी लिए कर्तव यका आदेश भी है प्रधान मंत्री जी ने तब किया अब हमको भी तब करना है राम राज्या अने मला है वो कैसा था डैही का दैवी का भौती का तापा राम राज नहीं कहुई वापा सब नरकरही परस्पर प्रीती चलही स्वधर्म निरतश्रुती नीती सब निर्दंभ धर्म रतपुनी नरु अरु नारी चतुर सब गुनी सब गुनग्य पंडित सब ज्यानी सब कृतज्य नहीं कपट सयानी राम राज्य के सामान्य नागरिकों का जो वरणन है हम भी इस गवरों में भारत वर्ष की संताने हैं कोटी कोटी कंथ उसका जैगान करने वाले हमारे हैं हमको इस प्रकार के विवहार को रखने का तप आचरन करना पड़ेगा हमको भी सारे कलह को विदाई देनी पड़ेगी चोटे-चोटे परस्पर मत रहते हैं चोटे-चोटे विवाद रहते हैं उसको लेकर लड़ाई करने की आदा छोड़ देनी पड़ेगी आखिर है क्या ये बात बताई वो सामान्य नागरिक कैसे थे निर्दंभ प्रामाणिक्ता से आचरण करने वाले केवल बाते करने वाले नहीं और बाते करके उसका अहंकार पालने वाले नहीं थे काम करते थे आचरण करते थे और अहंकार नहीं था ऐसे वो थे और धर्मरत थे याने क्या थे इस पर कषिन भाषा में प्रवचन बहुत लंबा हो सकता है लिकिन थोड़े में धर्म के जो चार मूल्य जिनकी चोखट पर धर्म है ऐसा श्रीमत भागवत में बताया है सत्य आररे लिए युगानुकूल आचरण क्या है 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 तो सत्य कहता है कि सब घटो में राम है ब्रह्म सत्य है वही सर्वत्र है कि तो हमको ये जानकर आपस में समन्स वैसे चलना हुगा क्यूंकी हम चलते हैं सब हमारे हैं इसलिए हम चल पाते हैं और इसलिए आपस में समन्वय रखकर व्यवार करना यह धर्म का पहला जो पहरे सत्य उसका अचरण है करुणा दूसरा कदम है उसका अचरण है सेवा और परोपकार सरकार की कई योजनाए गरिबों को रहत दे रही सब हो रहा है लेकिन हमारा भी करता है यह सब समाज बांदों हमारे अपने बंदु है तो जहां हमको दुख्ख दिखता है पिड़ा दिखती है वहां हम दोड़ जाए सेवा करें दोनों हाथों से कमाएं अपने लिए न्यूनतम आवश्चक रखकर बाकी सारा वापस दे सेवा और परोपक चाहिए पवित्रता के लिए संयम चाहिए अपने को रोकना है सब अपनी इच्छा है सब अपने मत सब अपनी बाते ठीक होंगी ही ऐसा नहीं और होगी तो भी अन्यों के भी मत है अन्यों की भी इच्छा हैं और इसलिए अपने आपको संयम में रखते हैं तो सारी गांदी जी कहते थे अर्था इनफ फॉर एवरीवन्स नीड है पट इट कैनाट साइश्पाइवरीवन्स ग्रीड है तो लोब नहीं करना सायम में रहना और अनुशासन का पालन करना अपने जीवन में अनुशासित रहना अपने कुटुम्ब में अनुशासन रहना अपने समाज में अनुशासन रहना सामाजिक जीवन में नागरिक अनुशासन का पालन करना भगिनी निवेदिता कहती थी कि स्वतंत्र देश में नागरिक सम्वेदना रखना और नागरिक अनुशासन का पालन करना यही देशभक् कि इससे जीवन में पवित्रता आती है और तपस का तो मूर्तिमान उदारन आपके सामने आज दिया गया कि व्यक्तिकत तपस तो हम करेंगे सामुहिक तपस क्या है संगच्छद्वम संवदद्वम संवो मनावसी जानता हूं हम साथ चलेंगे बोलेंगे आपस में उसमें से एक सहमतिका संवाद निकालेंगे एक कहीं भाषा बोलेंगे वो वाणी मन मचन कर्म समन्वित होगा और मिलके चलेंगे अपने जैश को विश्वगुरु बनाएंगे यह तपस हम सब को करना है पास्सों वर्षों तक अनेक पीडियों ने लग कर परिश्रम करके प्राणों का बलिदान देखे खून पसीना बहा कर आज यह आनंद का दिन सारे राष्ट्र को उपलब्द करा दिया उन सब के प्रति हमारे मन में कृतग्यका है मैं यहाँ बैठता हूं तो मेरे मन में विचार आता है कि मुझे मैंने क्या किया वो तो जो उन्हों ने किया उसका प्रतिनिधी भी मुझे बनाया गया है उस प्रतिनिधी के नाते मैं यह अवदान स्विकार करता करता हुं और उनी को अर्पन करता हूं है परंतु उनका ये व्रत हमको आगे लेके जाना है जिस धर्मस्थापना विश्व में करने के लिए राम का उवतार हुआ था उस धर्मस्थापना को अनु कूल स्थिति अपने आचरण में अपने देश में उत्पन करना यह अपना कर्तव्य बनता है राम लला आये हैं हमारे मन को आलादित करने के लिए उत्साही करने के लिए प्रेणना देने के लिए साथ-साथ इस कर्तव्य की याद दिलाकर उसमें कृति प्रवन करने के लिए आये हैं उनका आदेश सर पे लेके हम यहां से जाए सब लो हम करेंगे तो मंदिर निर्मान पूरे होते होते विश्वगुरु भारत का निर्मान भी पूरा हो जाएगा इतनी क्षमता हम सब की है इसका मैं एक बार स्मरण देता हूं आप सब को धन्यवाद देता हूं और मेरे चार शब्द समाप्त करता हूं